हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth chemistry NCERT chapter second में आज स्टार्टिंग वीडियो लेकर आ चुका हूं और इसके पहले चैप्टर वन पूरा कंप्लीट है जो कि प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। तो बेहतरीन ढंग से समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पर प्यारे भाइयों, और विलयन से संबंधित तथ्यों को समझेंगे। इसके बाद क्रम क्रम से वीडियो आपको मिलता रहेगा। प्लेलिस्ट आप बाद में भी वीडियो देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट जरूर विजिट करें। और मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि पुराने वीडियो बहुत सारे बच्चे देखते हैं, कहते हैं सर क्या अलग है, तो अलग नहीं है, आप पुराने वीडियो भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और चैप्टर टू में जो विलयन है, सॉल्यूशन है, उसमें विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये चीजें मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो विलयन है क्या चीज, पहले ये समझते हैं प्यारे भाइयों। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों को जब हम आपस में मिला देते हैं तो विलयन बन जाता है, चाहे वो ठोस हो, चाहे द्रव हो या कि गैस हो। कुछ लोगों को पता होता है कि यदि पानी में हम नमक मिला दें तो विलयन बन गया, यानी आपके पास एक द्रव है और उसमें हम ठोस पदार्थ मिला दें तो विलयन बन गया। अब किसी को हम कह दें गैस को गैस में मिलाए तो विलयन बन गया, तो कुछ लोगों को सोच में यही आएगा कि यार गैस को गैस में मिलाने से विलयन नहीं बनता, जबकि ऐसा नहीं होता प्यारे भाइयों। विलयन का मतलब ये नहीं कि केवल द्रव में ही विलयन होता है, विलयन ठोस को ठोस में मिलाने से भी विलयन बन जाता है, है ना। विलयन गैस को गैस में भी मिलाने से बन जाता है, गैस को द्रव में मिलाने से या द्रव को गैस में मिलाने से, इन तमाम प्रकार से विलयन का निर्माण होता है। तो विलयन का मुख्य रूप से ये अर्थ निकला कि दो या दो से अधिक पदार्थ हैं, यदि उनको हम मिला दें, समांगी मिश्रण कर दें, तो क्या बनता है प्यारे भाइयों, विलयन बन जाता है। सिंपल। तो ये विलयन की परिभाषा है, जिसे आप देख सकते हैं। दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है जिसका संगठन कुछ सीमाओं तक परिवर्तन किया जा सकता है। यहां पर संगठन, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया विलयन। अब थोड़ा सा मैं आपको बता देना चाहता हूं, जो विलयन होता है वो द्विअंगी भी होता है, त्रिअंगी भी होता है और चार अंगी भी होता है। अब आप कहोगे कैसे चार अंगी हो गया, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। जैसे मैं बात करूं द्विअंगी, वैसे तो विलयन में दो घटक होते हैं, एक पहला घटक जो होता है विलायक और विलेय। पहले इसको समझ लेते हैं, ठीक है। विलायक क्या कहलाता है प्यारे भाइयों, विलायक है क्या चीज? देखिए, जैसे आपके पास एक पात्र है, जिससे आपके पास एक पात्र है यहाँ पर, इसमें क्या भरा हुआ है, द्रव भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, द्रव। द्रव में हम ले लेते हैं क्या, जल, ठीक है। जल हमने ले लिया, ये क्या है प्यारे भाइयों, जल। अब इसमें कुछ अणु हम नमक का यहाँ पर उपस्थित करा दिए या मिला दिए, तो कुछ अणु क्या डाल दिए हमने, नमक। अब हमने क्या देखा कि एक पदार्थ जिसमें दूसरा पदार्थ मिलाया गया, तो हमें क्या मिला, विलयन मिल गया। क्या मिला प्यारे भाइयों, विलयन। अब विलयन में दो चीज मिलाया, एक अधिक मात्रा था जो था जल और एक कम मात्रा था जो था क्या, नमक। यानी जिसकी अधिक मात्रा होती है वो कहलाता है विलायक। मैं आपको सिंपल तरीके में बताना चाहता हूं। और जिसकी मात्रा कम होती है प्यारे भाइयों वो कहलाता है विलेय।
यानी विलयन में जिसकी मात्रा अधिक होगी वो कहलाएगा विलायक, और जिसकी मात्रा कम होगी वो कहलाएगा विलेय। दो चीजें तो क्लियर हो गया कि आपके पास प्यारे भाइयों एक विलयन है, विलयन में दो घटक मुख्य रूप से होता है, एक विलायक होता है, विलेय होता है। अब विलायक कहेंगे कि केवल एक ही विलायक है, दो विलायक, ऐसा नहीं, विलायक एक ही होगा। जैसे जल आपके पास विलायक है, अब जल में आपने नमक भी डाल दिया, चीनी भी डाल, मतलब चीनी भी डाल दिया प्यारे भाइयों, और चाय पत्ती भी डाल दिया, थोड़ा सा थोड़ा सा और कुछ मात्रा डाल दिया, तो वो सभी के सभी विलेय हो गए। जो मिल रहे हैं वो विलेय कहलाएंगे, और जिसमें हम मिला रहे हैं वो विलायक कहलाएगा। जिसकी मात्रा अधिक है वो विलायक कहलाएगा। जैसे मैं यदि आपसे कह दूं कि नमक आपका 10 ग्राम नमक है, है ना, 10 ग्राम है, इसमें 2 ग्राम चीनी हमने मिलाया, तो विलायक क्या कहलाएगा भैया? नमक कहलाएगा। जिसकी मात्रा अधिक होगी वो विलायक कहलाता है, और जिसकी मात्रा कम होगी वो विलेय कहलाता है। सिंपल। तो विलायक और विलेय आप समझ गए, या कि ऐसा पदार्थ जो किसी को घोलता है वो विलायक कहलाता है, ऐसा पदार्थ जो किसी को घोलता है वो विलायक कहलाता है, और ऐसा पदार्थ जो किसी में घुलता है वो विलेय कहलाता है। या विलयन में उपस्थित जिसकी मात्रा अधिक होती है वो विलायक कहलाता है, या विलयन में उपस्थित जिसकी मात्रा कम होती है वो विलेय कहलाती है। ठीक है ना, क्लियर हो गया। तो विलायक और विलेय की परिभाषा तो सिंपल तरीके से आप समझ गए होंगे कि वह पदार्थ या घटक जिसमें विलेय के कण विपरीत होते हैं विलायक कहलाते हैं। कहने का मतलब इसका शाब्दिक अर्थ देखिए, विपरीत का मतलब क्या होता है? उल्टा। विलेय के कण, आप सिंपल तरीके से परिभाषा लिखने की कोशिश करें कि वह पदार्थ जिसका मात्रा विलयन में अधिक होता है वो विलायक कहलाता है, और जिसकी अल्प मात्रा होती है वो विलेय कहलाता है। ठीक है, ये थोड़ा सा शाब्दिक अर्थ आप ना समझ पाए तो आप अपने भाषा में लिखें जो मैं बोल रहा हूं। ऐसा पदार्थ जो विलयन में अधिक मात्रा में होता है वो विलायक, और ऐसा पदार्थ जो विलयन में कम मात्रा में उपस्थित होता है वो विलेय कहलाता है। या जो घोलता है वो विलायक, और जो घुलता है वो विलेय। इतना क्लियर हो गया प्यारे भाइयों। और मैंने बता दिया कि विलयन में एक ही विलायक होगा, विलेय की मात्रा अधिक हो सकती है, विलेय की मात्रा कई सारे हो सकते हैं, लेकिन विलायक एक ही पदार्थ होगा। जैसे आप किसी तेल में चार पांच प्रकार के पदार्थ डाल दो, लेकिन भैया वो विलेय कहलाएगा, और जो मुख्य रूप से एक घटक होगा वो विलायक कहलाएगा। उसी के आधार पर दो अंग, त्रिअंग या चार अंगी विलयन कहलाते हैं। जैसे ऐसे पदार्थ जिसमें चार प्रकार के घटक होंगे वो क्या कहलाएगा प्यारे भाइयों? चार अंगी, है ना, चार अंगी। और जिसमें प्यारे भाइयों यदि हम बात करें तीन प्रकार के ही घटक हैं तो त्रिअंगी कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? त्रिअंगी। और प्यारे भाइयों जिसमें दो घटक हैं वो द्विअंगी कहलाएगा। ठीक है, और यदि जिसमें एक ही घटक तो विलयन कहलाएगा ही नहीं। विलयन कब कहलाता है? जिसमें एक से अधिक घटक होना निश्चित है। कभी कोई एक सिंगल पदार्थ विलयन नहीं कहलाता, इतना आप लोग नोट डाउन कर लो। विलयन बना मतलब उसमें एक से अधिक घटक हैं, और वो दो घटक मुख्य रूप से विलायक और विलेय। जैसे इसमें से चार में से एक आपका विलायक होगा और तीन भैया विलेय होगा। इतना क्लियर, इतना नोट डाउन आप कर लो। तो विलयन कुछ चीजें समझ गए। विलयन है क्या प्यारे भाइयों? दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। विलयन दो घटकों से मिलकर बना होता है, एक विलायक और एक विलेय। विलायक जिसकी मात्रा अधिक होती है, विलेय जिसकी मात्रा कम होती है।
विलयन भी कई भागों में हम बांट सकते हैं, चार अंगी विलयन, त्रिअंगी विलयन, द्विअंगी विलयन। या द्विअंगी विलयन मतलब जिसमें दो प्रकार के घटक होते हैं, त्रिअंगी विलयन कहने का मतलब जिसमें दो से अधिक अर्थात तीन प्रकार के घटक उपस्थित होते हैं। यदि चार अंगी विलयन की बात करें प्यारे भाइयों, तो चार अंगी विलयन में होता क्या है कि चार प्रकार के घटक उपस्थित होते हैं। घटक कितने भी हों विलयन में, लेकिन विलायक एक ही हमेशा रहता है, इतना नोट डाउन कर लो। और इसी प्रकार के विलेयता के आधार पर जलीय और अजलीय विलयन में बांटा गया है। जलीय और अजलीय विलयन का मतलब क्या हुआ प्यारे भाइयों, जलीय ऐसा विलयन जिसमें विलायक जल होता है वो जलीय विलयन कहलाता है। ऐसा विलयन जिसमें विलायक क्या होता है, जलीय जल होता है प्यारे भाई, वो जलीय विलयन कहलाता है। और जल के अतिरिक्त यदि बेंजीन है, कार्बन टेट्राक्लोराइड है, ईथर है, एल्कोहल है आदि प्रकार के विलयन है प्यारे भाइयों, तो वो कहलाता है अजलीय। कहने का मतलब यहां पर मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, विलयन में यदि विलायक, विलायक क्या होगा, विलायक यदि प्यारे भाइयों जल है तो वो जलीय विलयन कहलाएगा। लेकिन इसके अतिरिक्त ईथर हम ले लेते हैं, एल्कोहल ले लेते हैं, एल्कोहल या बेंजीन ले लेते हैं, यदि ये विलायक हैं तो फिर वो अजलीय विलयन कहलाता है। इतना भी नोट डाउन कर लो आप कि जलीय विलयन क्या है प्यारे भाइयों, जलीय विलयन जिसमें, जलीय विलयन बता रहा हूं, जलीय विलयन वे विलयन है जिसमें विलायक जल होता है, और अजल, अजलीय विलयन ऐसे विलयन जिसमें विलायक benzene, carbon tetrachloride, ether, alcohol आदि से बने विलयन अजलीय विलयन कहलाते हैं। ठीक है ना, इतना क्लियर हो गया। विलायक विलेय आप समझ गए, एक अंगी दुई अंगी ये सब चीजें समझ गए, बेसिक चीजें हैं प्यारे भाइयों। बाकी तो चैप्टर में बहुत कुछ है, लेकिन आप सिंपल तरीके से बेसिक से समझना सीखें। तो आज का ये टॉपिक था प्यारे भाइयों, अभी वीडियो स्टार्टिंग से अभी शुरुआत किया हूं और आगामी समय में आपको क्रम क्रम से मिलता रहेगा। जैसे छोटे छोटे वीडियो बनाने का तात्पर्य है कि आप लोग अच्छे से तैयार करते चलें। प्लेलिस्ट में आपको वीडियो पूरे मिलते रहेंगे, है ना। इसके बाद नॉर्मलता है, मोलरता है, मोललता है, फार्मलता, सब कुछ आपको समझाता रहूंगा प्यारे भाइयों। और एक तो नाइन्थ क्लास में से लेकर के ट्वेल्थ तक के लिए महत्वपूर्ण होता है कि पदार्थों की अवस्था के आधार पर विलयन के प्रकार, अवस्था के आधार पर विलयनों को मतलब, मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया था, जैसे गैसीय विलयन, द्रव विलयन, ठोस विलयन, फिर सांद्रता के आधार पर विलयन के प्रकार। तो इनको मैं फिर अलग-अलग से, है ना, कंप्लीट करा दूंगा, छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से दूंगा ताकि आपको बोरिंग भी ना लगे और आपका अच्छे से तैयारी हो सके। तो चलिए प्यारे भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक तो बनता है। जय हिंद, वंदे मातरम।